हेलो गाईज, वेलकम बैक टू अनर्दर वीडियो, आज की सुड़े में बात करेंगे RRB Group D में Normalization कैसे होगा, जैसा कि आपको पता है कि जो पुराना method था Normalization का उसे चेंज करके अब percentile based Normalization हो जाएगा, तो बहुत सारे student का doubt है कि इस बार Normalization हो गई नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है अगर आपके row score mark जितने भी है, यानि कि जीचे absolute score card कहते हैं, सपोज अगर आपके 65 आये और आपका shift बहुत hard है और दूसरा जो shift था, उसमें जो टोपर student था, उसके 80 marks है और थोड़ा पहले वाले से easy है, और जो third shift है, सबसे easy आया उसमें जो टोपर student था 90 आगे, तो इन तीनों का percentile कितना होगा जो टोपर student होगा, उसे 100 माल लिया जाता है, कि उसका 100 percentile है यानि कि 65 वाले के भी 100 होगे, और 80 वाले के भी 100 होगे, और 90 वाले के भी 100 होगे तो ऐसा होता है percentile based normalization, अब बात करते हैं कि normalization होता है इसमें, यह होता है, अगर आपने पिछला कोई भी percentile based का exam दिया है जैसे UP pet हो गया, और भी जो other exam होते हैं सो जब आपका final scorecard आएगा तो उसमें तीन टाइप का आपको दिखेगा number एक तो आपके जो absolute row marks होंगे वो दिखेगा, उसके बाद normalized marks दिखेगा नर्मलाइज में क्या होगा, आपका increase भी हो सकता है, थोड़ा वो decrease भी हो सकता है इसमें जब यूपी पैट का आप देखोगे scorecard के दिखेगी student का या विर आप नहीं दिया तो उसमें आपको पता चलेगा कि marks decrease भी होए हैं और increase भी होए है नर्मलाइजिशन के बाद, उसके बाद होगा final में percentile waste normalization जैसे कि मैंने बताया कि hard, shift और उससे थोड़ा easy, सबसे easy वालों के 100 मान लिया जाता है तो ऐसा कुछ होगा और row score base के बारे में मैंने expected cut-up बताई आपको कि कितनी कितनी जा सकती है हर जोन की आप उसे जाकर देख भी सकते हो, separate मैंने कम सकम 4-5 वीडियो provide कर दी है जिसमें मैंने लगबख 4-5 जून का मैंने बताया है और data भी बिल्कुल official दिया है कि per seat competition कितना है और जब अभी 45% attendance है तो उसके according per seat competition कितना होगा और physical efficiency test के लिए एक seat पे कितने लोगों को बुलाया जाएगा और उसमें कितना competition है तो आप जाकर देख भी सकते हो और last video में जो मैंने इस्टन railway कोल गाता का cutoff बताया है उसमें normalized percentile based जो normalization होगा उसके बारे में भी explain किया है तो वहाँ से आपको थोड़ा बहुत idea लग जाए आपका row score based पे मैंने normalization की बात नहीं गई है उसमें जो row score card है आपका उसके according मैंने बात किये और उसमें बताया भी है मैंने कि अगर आपका ज्यादा ही difficulty है तो थोड़ा बहुत कम भी जा सकता है जैसे कि आपको पता है कि इस बार paper की difficulty level पहले से कितनी आई है तो पहले से compare कर है total form पी लब कितने हुए है तो मैंने जोन वाइस बनाया है चार से पांच वीडियो तो वहां से आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा तो आप उसे जाकर देख सकते हो आज किस वीडियो में इतना ही thank you guys मिलते है किसी next video